वृक्ष उपलब्ध नहीं होते। यहाँ अभिप्राय यह है कि अनेक पर्वतों पर मणि माणिक्य मिलते हैं, परंतु सभी पर्वतों पर नहीं। ऐसा विश्वास किया जाता है कि कुछ हाथी ऐसे होते हैं जिनके मस्तक में मणि विद्यमान रहती है, परंतु ऐसा सभी हाथियों में नहीं होता। इसी प्रकार इस पृथ्वी पर पर्वतों और जंगलों अथवा वनों की कमी नहीं है, परंतु सभी वनों में चंदन नहीं मिलता। इसी प्रकार सभी जगह साधु व्यक्ति नहीं दिखाई देते। साधु शब्द से आचार्य चाणक्य का अभिप्राय यहाँ सज्जन व्यक्ति से है, अर्थात ऐसा व्यक्ति जो दूसरों के बिगड़े हुए काम को बनाता हो, जो अपने मन को निर्वित की ओर ले जाता हो और निस्वार्थ भाव से समाज कल्याण की इच्छा करता हो। साधु का अर्थ यह केवल भगवे कपड़े पहनने वाले दिखावटी संन्यासी व्यक्ति से नहीं है। यह इसका भाव आदर्श समाज सेवी व्यक्ति से है, परंतु ऐसे आदर्श व्यक्ति सब जगह कहाँ मिलते हैं? वे तो दुर्लभ ही हैं। जहाँ भी मिले उनका यथावत आदर सम्मान ही करना चाहिए। पुत्र के प्रति कर्तव्य। आचार्य चाणक्य यहाँ पुत्र के संबंध में उपदेश करते हुए कहते हैं कि बुद्धिमान लोगों का कर्तव्य है कि पुत्र को सदा अनेक प्रकार से सदाचार की शिक्षा दें। नीतिज्ञ सदा सदाचारी पुत्र ही कुल में पूजे जाते हैं। अर्थात पिता का सबसे बड़ा कर्तव्य है कि पुत्र को अच्छी शिक्षा दे। शिक्षा केवल विद्यालय में ही नहीं होती, अच्छे आचरण की, व्यवहार की शिक्षा देना पिता का पावन कर्तव्य है। अच्छे आचरण वाले पुत्र ही अपने कुल का नाम ऊँचा रख करते हैं। नीतिज्ञ और शील संपन्न पुत्र ही कुल में सम्मान पाते हैं। नेतागण कहा करते हैं कि आज के युवा ही कल के नागरिक है, वही देश के भविष्य हैं, तो उनकी सही भविष्य बनाने की दिशा में सही कदम उठाना माता पिता और समाज का परम कर्तव्य है। आचार्य चाणक्य की शिक्षा के बारे में माता पिता के कर्तव्य का उपदेश करते हुए कहते हैं कि बच्चे को न पढ़ाने वाली माता शत्रु तथा पिता बैरी के समान होते हैं। बिना पढ़ा व्यक्ति पढ़े लोगों के बीच हँसी हंसों में कौवे के समान शोभा नहीं पाता। अभिप्राय यह है कि जो हालात जो हालत हंसों के बीच में आ जाने पर कौवे की हो जाती है, ठीक वही दशा पढ़े लिखे सुशिक्षित लोगों के बीच में आ जाने पर अनपढ़ व्यक्ति की हो जाती है। इसलिए बच्चे को न पढ़ाने वाले माँ बाप ही उसके शत्रु होते हैं। आचार्य चाणक्य बालक के लालन लालन पालन में लार प्यार के संदर्भ में उसके अनुपात और सार के बारे में उपदेश करते हुए कहते हैं कि अधिक लार से अनेक दोष तथा तारण से गुण आते हैं, इसलिए पुत्र को और शिष्य को लालन की नहीं तारण की आवश्यकता होती है। अभिप्राय यह है कि अधिक लार प्यार करने से बच्चे बिगड़ जाते हैं, उसके साथ सख्ती करने से ही वे सुधरते हैं। इसलिए बच्चों और शिष्यों को अधिक लार प्यार नहीं देना चाहिए, उनके साथ सख्ती ही करनी चाहिए। स्वाध्याय।
यह आचार्य स्वाध्याय की महत्ता प्रतिपादित करते हुए कह रहे हैं कि व्यक्ति को चाहिए कि वह किसी एक श्लोक का या आधे या उसके भी आधे अथवा एक अक्षर का ही सही मनन करें। मनन, अध्ययन, दान आदि कार्य करते हुए दिन को सार्थक करना चाहिए। अभिप्राय यह है कि कम से कम जितना भी हो सके मनुष्य को अपने कल्याण के लिए मनन अवश्य करना चाहिए। मनन करना, अध्ययन करना तथा लोगों की सहायता करना यह मनुष्य जीवन के अनिवार्य कर्तव्य है। ऐसा करने पर ही जीवन सार्थक होता है, क्योंकि मानव जीवन अमूल्य है। उसका एक एक दिन, एक एक क्षण अमूल्य है। उसे सफल।